यहां नहीं होती है हनुमान जी की पूजा इस वज़ा से उनसे अब तक नाराज हैं लोग मंगलवार और शनिवार को हनुमान मंदीरों में उनके दर्शन के लिए लंबी-लंबी कतारों में श्रदालों को लगना पड़ता है कल्यूग में सबसे ज़्यादा पूजे जाने वाले भगवान में हनुमान जी पहले आते हैं लेकिन अगर कोई ये कहे कि यहां हनुमान की पूजा नहीं होती उनकी पूजा पर प्रतिबंद है तो हैरान होना सोभाविक है बारत के ही एक गाउं में हनुमान जी की पूजा नहीं होती है इस गाउं के लोग हनुमान जी से अब तक गुसा हैं इसी वज़े से इस गाउं में ने れて इनकी पूजा होती है और नहीं कोई मंदीर है जी हाँ उत्राखंड के सिमान ते जन पर चमोली का द्रोणागिरी काओ यह गाओ जोशिमत प्रकंड से जोशिमत निती मार्ग पर लगभग 14,000 फूट की उचाई परिस्ती थे माननत यह है कि यहाँ हनुमान जी जिस परवत को संजीवनी बूटी के लिए उठा कर ले गए थे द्रोणागिरी के लोग उस परवत की पूझा करते थे इसलिए वे हनुमान जी के परवत उठा ले जाने से नाराज हो गए हैं यही कारण है कि आज भी यहाँ हनुमान जी की पूचा नहीं होती, यहाँ तक कि इस गाउं में लाल रंग का जंडा लगाने पर भी पाबनती है। कहते हैं कि जब हनुमान जी संजीवनी बूटी के लिए गाउं में पहुचे तो वे भ्रहम में पढ़ गए। उन्हें कुछ सूज नहीं रहा था कि किस परवत पर संजीवनी बूटी हो सकती है। तब गाउं में उन्हें एक व्रध महिला दिखाई दी। उन्होंने पूचा क कि संजीवनी बूटी किस परवत पर होगी व्रध ने द्रोनागिरी परवत की तरफ इशारा किया। हनुमान जी उड़कर परवत पर गए पर बूटी कहा होगी यह पता न कर सकी। वे फिर गाउं में आये और व्रधा से संजीवनी बूटी वाली जगह पूची। जब के अराद देव परवत की विशिश पूजा पर लोग महिलाओं के हाथ का दिया नहीं खाते हैं। हनुमान जी विशन आदी कुछ आन्यवीर ही उस ब्रह्मास्त के प्रभाव से बच पाए थे। जब हनुमान जी घायल जामवंत के पास पहुचे तो उन्होंने कहा इस समय केवल तुमें श्रीराम लक्षमन और वानर सेना की रक्षा कर सकते हो। चमकिला है वहां तुमें चार ओषदियां दिखाई देगी जिससे सभी दिश्राय प्रकाशित रहती है। वह रिशप परवत की दर्शन भी किये। इसकी पाद उनकी दरस्टी उस परवत पर पड़ी जिस पर अनेक ओषदियां चमक रही थी। हनुमान जी उस परवत पर चड़ गए और ओषदियों की खोच करने लगे। उस परवत पर निवास करने वाली संपूर्ण महा ओषदियां यह जानकर कि कोई हमें लेने आया है ततकाल अध्रश्य हो गई। यह देखकर हनुमान जी बहुत क्रोधित हुए और उन्होंने वह पूरा परवती उखाड लिया जिस पर ओषदियां थी। कुछी समय में हनुमान जी उस स्थान पर पहुँच गए जहां श्री राम, लक्षमार, वह वानर सेना बेहोश थी। अनुमान जी को देखकर श्री राम की सेना में पुनह उस्साह का संचार हो गया।